Find the solution of the differential equation 10 inverse x minus y dx equal to 1 plus x square dy तो यह equation हम इस वीडियो में करेंगे तो पहले कि अगर आपने मेरे चैनल दमैस गुरुदेव को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रड बटन दबा के सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो first of all हम क्या करेंगे कि जो दी हुई equation है उसको एक बार फिर से लिख लेते हैं और इस equation को लिख लेने के बाद हम dy upon में dx निकालेंगे तो उसके लिए हमारे को क्या करना है कि जो है dy के नीचे dx को ले आते हैं और 1 plus x square जो dy के साथ है multiply होरा उससे दूसरी side divide कर देंगे तो इस तरह से dy upon में dx हुआ 10 inverse x minus y upon में 1 plus x square अब इसको एक बार फिर से लिखते हैं देखे 10 inverse x upon में 1 plus x square और minus के y upon में 1 plus x square अब जो minus के y upon में 1 plus x square है इसको हम left side में ले जाते हैं तो हमारे पास dy upon dx जो है वो हो जाएगा के साथ आएगा plus के y upon में 1 plus x square और दूसरी तरह राइट side में जो रह जाएगा 10 inverse x upon में 1 plus x square तो यह जो है एक differential equation है जिसकी form जो है हमारे को देखनी है तो यह जो form इसकी है वो आप देखेंगे कि वो dy upon में dx प्लस में py equal to q के equal है तो यह इस तरह से यह dy y dx as it is है और यह जो है वान अपॉन में 1 plus x square जो है वो p के equal हुआ तो यह हो गया py और 10 inverse x upon में 1 plus x square को हम क्यों मान सकते हैं तो यहाँ पर जैसा कि हमने बताया कि p जो है वो है 1 upon में 1 plus x square तो और जो 10 inverse x upon में 1 plus x square है वो जो है q के equal है तो यह एक linear differential equation है तो linear differential equation है तो इसका जो है solution के लिए हमारे को integrating factor जो है वो निकालना है तो integrating factor जो है वो होगा आपका इसमें e क्या जो है e के उपर हम integration करेंगे p dx तो p जो है वो हमारे को पता है कि वो है 1 upon में 1 plus x square तो इसका और जो है हम जो देख रहे हैं कि यह हमारा integrating factor आ गया तो इससे जो है हम इसको नए रूप में अब equation को इस तरह से लिख सकते हैं कि यह हो जाएगा y into में e raise power 10 inverse x यहां पर आ जाएगा तो यहां पर आया y into में जो है e raise power 10 inverse x और यह जो है equal हो जाएगा आपका integration करना है हमारे को integration किसका करना है वह e raise power 10 inverse x into में आपका जो q है 10 inverse x upon में 1 plus x square इसको साथ multiply करके integrating factor को और पूरे का जो है हमारे को integration करना है x के respect में तो इस तरह से यह हो जाएगा अब आप देखिए कि हमने जो है यहां पर प्लस में सी एक constant भी होगा तो यहां हम इसको simplify करने के लिए हम यह मान लेते हैं कि e raise power 10 inverse x into में 10 inverse x upon में 1 plus x square यह जो है हमारा i1 के equal है तो यह इसको i1 मान लेते हैं तो इसको हम अलग से solve करते हैं थाकि बार बार पूरी equation ना लिखने पड़े तो इसलिए जो है हम इसको आगे इस तरह से करेंगे कि अब हम यह मान लेंगे कि i1 में जो 10 inverse x है उसको हम t के equal मान लेते हैं तो उससे जो है क्या होगा कि जो है 10 inverse x को t मान लेने से x जो है वो 10 tk equal हो जाएगा तो x हुआ 10 tk equal तो 10 t हुआ x तो अब हमारी जो है i1 जो है वो इस तरह से change हो जाएगा कि यह जो है e 10 inverse x है वो जो है हमारा इससे पहले हम इसको एक बार differentiate करके देखते हैं तो यह 10 inverse x का differentiation होगा 1 upon में 1 plus x square dx और t का हो जाएगा dt तो अब जो है हम इसको change करते है i1 को तो e 10 inverse x जो है वो e t हो जाएगा क्योंकि 10 inverse x को हमने t माना है तो यह हो गया e raise power t और 10 inverse x जो है वो t के equal है तो into में t हो गया और जो है 1 upon 1 plus x square dx जो है बचा हुआ वो dt के equal है जैसे कि अभी हमने वो differentiation करके 10 inverse x equal to t का किया था तो हम t को first और e raise power t को second मान लेते हैं तो यहां पर t बार आएगा और फिर e t का जो है integration करेंगे और जो है फिर minus का sign होगा और t का जो है इसका integration करेंगे और अब हमारे को क्या करना है कि e raise power t जो है वो e raise power t ही होगा उसका integration और t का differentiation है वो one होगा और e raise power t का integration e raise power t ही आएगा और पूरे का फिर एक बार integration करना है जो की e raise power t के ही equal होगा इस तरह से हमारा आएगा e t into में e raise power t minus में e raise power t तो e raise power t common आ गया तो t minus one bracket में बचेगा अब t क्योंकि 10 inverse x के equal है तो इसकी value रख देते हैं तो यहां आ जाएगा e raise power e raise 10 inverse x और वहाँ पे t की जगा 10 inverse x और फिर minus के 1 यह bracket के अंदर आया अब हमारे पास जो है हमारा जो change हो जाएगा solution वह इस तरह से होगा कि y e raise power 10 inverse x equal to हो जाएगा e raise 10 inverse x into में नीचे bracket में हो जाएगा 10 inverse x minus के 1 तो i1 की value जो है यहां पे value हमने solve करी थी वह हो गई और plus में c हो गया अब देखिए left side में जो 10 e raise power 10 inverse x है उससे जो है divide कर देंगे तो left side में खाली भाई आ जाएगा और 10 inverse x इदर से खतम हो गया और हमारे पास आया 10 inverse x minus 1 और c के नीचे e raise 10 inverse x आ जाएगा तो यह 10 inverse x जो है वो c के नीचे जो है वो e की power है तो अब यह उपर जाएगा तो यह negative power हो जाएगी तो इस तरह से इसका solution वो y is equal to bracket में 10 inverse x minus 1 है इसको खोलके लिख देंगे और यह plus में c into में e raise power minus 10 inverse x यह जो है हमारा solution हो गया उमीदा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल नमैस गुरुदेव को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जुरु दबात देंगे